पब्लिक टीवी आपकी आवाद के पास एक यूबक के पेड़ से बंदे होने की सूचना मिली पूलिस ने पहुच का यूबक को बंदन मुक्त किया पूस्ताश में यूबक ने खुद को ओला कैप चालग पंकशपूत अतर सिंग निवासी चमन गेट सिकंदा तकिया जनपत हतरस बताया उसने बताया कि रभीवार की शाम ओला कैप यूपी सोला डीटी तेश चपन को नोईड़ा सेक्टर उरंचा से मॉबाइल एप से बुक किया गया था दो लड़के जिनकी उमर करीब 30 से 35 वर्ष थी कार में सवार हुए और मुरादाबात काशिपूर होते हुए नैनिताल चलने के निये कहा वे उनको अपनी ओला कैप में बिठाकर नैनिताल के निये चल दिया जोवा में उन्होंने अपनी हम उमर एक और साती को कैप में बिठा लिया रात करीब साड़े ग्यारा वज़े कैप जब ग्राम सुल्तानपूर दोस्ट राहा पर पहुची तो उसमें से एक ने कहा कि गाउं में एक आदमी को और लेना है उसने जैसे ही गाउं की तरफ कार मोडी तीनों ने लगुशंकार कने के बहाने से कार को रुकवाया और उसको तमंचा दिखा का गाड़ी के नीचे उतार का रोट किनारे खड़े पेड में बांदिया सिफ्ट डिजाइरर कार के साथ ही उसका मोबाइल फोन बाप 3500 रुपे भी लूट ले गए चालक पंकश कुमार की तहरीर पर कोत वाली में तीन अग्यात बदमाशों के खिलाब लूट का मुकदमा दर्श किया गया है सीओ विशाल यादब के अनुसार बुकिंग के नंबर के अधार पर बदमाशों की तलाश की जा रही है सीधी ही गट्टा का खुलासा कर दिया जाए कहां किस तरह से कहां से आये थे ओलो आप कहां से आये थे नोईडा से अनुसार मामला बत ओ इक गया गाड़ी अहला और के टुरूर फूख की गई थी जोकि ही एलो न नोईडा से नायलतल लिए others जिनोंने भूख की थी उन्होंने रास्ते में आणिवर को ह्याद्था कि और द्र।के को बंदक बना के फेड़ दिया मुगत्मा रिस्टर कर लिया गया है और इसमें तीन टीमों को लगाए गया है जो अभ्यूप थाउन को ट्रेस करने के लिए और अरेस्टी है